इनके साथ जो हुआ वो आपने देखा होगा तीवी पे दिखाया गया खून खोलता था उसको देखके और ये मन करता था कि अभी जाके जो लोग इनको घसीट रहे हैं उनके साथ कुछ ने कुछ कर दिया जाए लेकिन लोगतंत्र में जिस तरीके से होता है हम उस तरीके से कर देंगे प्रजभूशन को भी हटाएंगे और जो सरकार उसका समर्थम कर रही है उसको भी दो हजार चोबिस में सौ फीसदी हटा देंगे ये आप मान के चलिए मैं तो आज की सभा के बाद सीदे जाके राजनात राज राजस्थान में कूद जाऊंगा वहां चुनाव है अगर ये राजस्थान में हार गए तो बीजेपी पार्टी के लोग इनको हटा देंगे और ये वहां हार जाएंगे मैं पहलवान भाईयों को भी कहूंगा अगर एक दो दिन के लिए वहां आ सकेंगे तो वहां की जनता इनके लिए तैयार खड़ी है इनके समर्थन के दक्षे निर्मल उसके किसाब हमारे हां इनको लाओ और हम इनको घुमाएंगे अब ये तो इनके उपर है ये जो भी फैसला करेंगे हम इनके साथ हैं लेकिन मैं अपनी जाज से खुद से मैं जाओंगा और राजस्थान में इनको घुसने लाइक नहीं छोड़ेंगे ये का बदला लेंगे मैं जादा लंबा नहीं करके मैं और जो जरूरी चीज़ है वो आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि पुल्वामा का एक मामला है जो मैंने अभी 20 दिन पहले बोल दिया उसके बाद से मेरे जो कारिकरता थे उन सब के हासी दिया ही नहीं पे कुछ थानी क्या मिकलने वाला था लेकिन वो इसलिए कि ये जो पुल्वामा है इसमें हमारे 40 लड़के शहीद हुए और उनकी लाश पे खड़े होके इनोंने चुनाव लड़ा मैंने जब इनका फोन आया ये शूपिंग करा रहे थे अपनी उसमें नेशनल कॉर्वेट पार्क में और मुझे कहा प्रदान मंतरी जी ने कि सत्काल भाई बताओ क्या हुआ मैंने बताया कि साब ऐसे ऐसे हुआ और हमाले 40 से जादा नوجमान मारे गए और उसमें हमारी भी गलती रही तो इन्होंने पूछा क्या मैं का उन्होंने पांच जहाद मांगे थे अगर वो पांच जहाद मर्द मिल जाते तो इनको सडक से नहीं चलना पड़ता तो मुझे प्रदान मंतरी जी ने कहा कि तो अभी चुप रहो मैं दो चैनल को बोल चुका था फैर उसके 25 मिनट बाद जो देश का नेशनल सिकूरिटी एडवाईजर है क्या नाम है उसका अजीट डोबाल वो मेरा क् होना और उसमें भी यही कहा कि मलिक साथ इसके अभीमत बोधिये चुप रही है मैं समझा शायद यह जाच करेंगे आज तक उसकी जाच नहीं हुई और उसको पाकिस्तान की तरफ मोड़ के उस मुद्दे पे इन्होंने चुनाव लड़ा और जीता मैं आप से कहना चाता इस बार के चुनाव में पुलवामा याद दिला के इनको हम अपने शहीदों की आग में भस्म कर देंगे इन्होंने जिस तरह हमारे बच्चों के साथ जात थी की मेरे से मांग लेते पाट जहाच में गवर्नर था 15 मिनट में दिला देता लेकिन उन्होंने होम मिनिस्ट्री से मांगे और होम मिनिस्ट्री ने उनको जहाद नहीं दिये और वो सब बच्चे शहीद हो गए दूसरे जब ये किसानों का अंदोलन चल रहा था तो आपको याद होगा चार महीने तक कोई बादशीत किसानों के साथ नहीं हुई मुझसे बरदाश नहीं हुआ मैं इस्तीफा अपनी चेव में रखके इन से मिलने चला गया और मैंने जा के इनको कहा के साथ ये चार महीने से बैठे हैं इन से कोई बादशीत करके इसको किसी तरह सल्टा लिजिए तो बोले नी सुताल भाई ये चले जाएंगे तो मुझे बहुत गुस्सा आया मैंने का साथ ये ऐसे नी जाएंगे तब जाएंगे जब आप चले जाओगे आप इन में सिखों को नहीं जानते हो सिखों के गुरू ने अपने चार साथ जादे कटवा दिये थे लेकिन समझवता नहीं किया था और ये जब ब्लू स्टार किया था मिसेज गांधी ने उसके बाद एक महीना मिसेज गांधी ने एक महीने तक महामल तुन्जय का पाठ करा थ अब नहीरू मेरे दोस्त थे उन्होंने का, बुआ, आप तो इसमें यकीन भी करती थी, तो मिशिस गांधी ने कहा के, नहीं भीया, तुम्हें पता नहीं है, जिसने भी इनका सुन मंदिर छुआ है, बुआ जिन्दा नहीं है, ये मुझे मारेंगे, और वो मारी गई, जनलल मेत मारे गई तो मैं कहा, साथ, जिन कोंनों से लड़ो, उनके बारे में जानलो कि लड़ किन से रहे हो और इनके साथ ही हमारे वाले ये तो छटे महिने लाल के लिए पे चड़े रहते हैं इन्हों तो अक्बर की कबर खोद के उसका दहासंसकार कर दिया था तो ये लड़ने की चीज नहीं है ये बादचीत करने की चीज है लेकिन उस वक्त पुर्धानमंतरी बहुत घमंड में थे दो महीने बाद तो माफी मांग के वो कानून वापस करने पड़े और इसी तरह मैं बता रहा हूँ इन बच्चीयों का आप इनको समर्थन देते रहिए माफी मांग के इनकी मांगे मानी जाएंगी और ये जीत के निकलेंगे ये सरकार 24 में अगर आप नहीं हटाओगे तो आप हट जाओगे खेती को खतम कर देगी फौज को खतम कर देगी अगनी बीर लाके फौज को तो वैसे ही खतम कर दिया है तो ये हमारे सारे रास्ते जिन्दा रहने के बंद कर देगी लेकिन अगर आपने हटा दिया तो फिर वाकई एक अच्छा वक्त इस देश में आएगा तो मैं आपसे कहूंगा कि उस दिन आप मत भूलना आपकी आदत है आप एकठा रहना जात पात में मत जाना और एकठा हो के इस सरकार को हटा देना बर्खास कर देना और एक तरह से परास्ट कर देना बहुत लंबा में हो गया मैं अभी जब इन्होंने चार कानून वापस लिए माथी मांग के वापस लिए थे कि हमसे गलती हो गई लेकिन आज तक एमस्पी को कानून नहीं बनाया बिना एमस्पी के किसानों का गुजारा नहीं है एमस्पी जरूर लागू करनी चीए लेकिन वो आज तक लागू नहीं हुई है वो लागू होगी जब आप दुबारा लड़ाई की हुंकार भरोगे और मैं आश्रस्थ हूं कि किसानों को एक लड़ाई दुबारा लड़नी पड़ेगी वो चाहे चुनाव से पहले लड़ यह चुनाव के दिन लड़ो एक लड़ाई और लड़नी पड़ेगी एमस्पी के लिए मैं बहुत लंबा हो गया सब ठके हुए है